नमस्कार आप जोई रहा होचो न्यूस एटिन गुजराती हूँचो सिद्धार दौक्या चार कल्लाग मा राज्यना 34 स्तालुका मा वर्साद था होचे वलसाड ना उमरगाम मा सौथी वदू वर्साद जोवा मनी रहा होचे ये नव जीवन साथे नो आ वर्साद जोवा महीरा होचे खेडू तो सवती वदारे खुशकुशाल जे दर्धी पुत्रों के जेओने राहा दी कितमना पाक ने नव जीवन आप तो मेगो क्यारे वर्स चे ये मेगो वर्सी रहोचे अवमान विबग नी आगाई मुझब आगामी चार दिवस मां समगर राज्यरी अंदर चुटो चवायो वर्साद भारे वर्साद वर्साद दी तिवरता विस्तार प्रवाणे अला गलाग अशे परंदू वर्साद चोकस थी तश्याजे अमदावाद मापन सवारे अमी छा आठना जिवात रहिश्यों हता कि जारे नंदोच सवनी उजावणी अनेक मंदिरों मा थही रिया अती तेरे वर्साद था तो वर्साद जिल्लामा पन लांबा विरामबात फरी एक वकात वर्सादी महोल चवायो चे गई मोडी राथी जिल्लाना तमाम तालुकाओं मा वर् वर्साद वर्से ओतो जिल्लामा थाईली मेग महर थी खितीना पाकने नव जिवन मढ़ू आथी खेडुतों मा पन खुशिनों मा होल सवार माद पन जिल्लाना तमाम तालुकाओं मा मेग सवारी यथावत रहिया थी उमर गाम अने वापी मा भारे वर्साद ने करने निचा अबकता अनेक विस्तारों मा रस्ता उपर पानी भाई बरह गया आता तो वापी मा पन भारे वर्साद ने करने चला अने चानों विस्तार मा थोड़ा समय सुधी वर्साद जुआ मले होतो तो अनेक विस्तारों मा हलमा पन भर्साद छे खासके अंदक्षिन गुझरात मा सौधी वर्साद जुआ मले रहा हो छे हालमा परिस्तिती शुचे ग्राउंड जिरो ते जानवानों प्रयास करेशु न्यूज इटीन सम्वाद आता भरत सी अमरी सते जोडायला छे भरत सी हालमा ग्राउंड जिरो परिस्तिती शुचे अनेके बाATHER जिल्ला ओ अनेके बाद तालुकाओ जे जान्गर पांच इच चार इच वर्सादि नौन्दाय हो छे जोके मेरेत्SON विराम सब्सक्राद में अवी। तोड़ा समय थी वर्शाद चे विराम लीदों छे जोके हजूपन कप्रणा ने ध्रंपूल तालु का जिल्लाना अंतली और विस्तार चे आंगल वर्शादी महल जोओं अम्गाइ अंगल तालु तालुकाहों मां सवाइब सबस्क्राइब ईकर डमार्गम् सवाथी वदूर्शाद वर्साद जिलना हम वक्रशाद आंपक नउन्हाद पांच इंच वर्साद वर्शाद रहे वर्टानी अवर्गमन निछल आ रहे किस अप्स प्रूभी आ खाली आव शोर्सुम्बर विस्तार उन्हाद आ वी पानी बराया ता साथ जे उमर गाम नुजे स्टेशन रोड चे आव इसल मा दर वक्ते भारे वर्साद वक्ते कि ट्लाक निचल वड़ा विस्तारों मा रहना किस्तारों मा पर लोको ना गलो सुधी पानी गुषी जाई चे आम आजे पर जे रिदना मात्र चार कलाक माच काने उमर गाम ना पान निचान वड़ा ने किसालों मा चे नीचान वड़ा विस्तारों मा चे टोड़ा समय सुधी रहना को लोको ना गलमा पानी बराया ता आने सौपिंग प्लेक्ष मा पानी जोवा मढल आता जोके अग्यार वाग्या बात चे जिल्डा मा वट्साद विराम रिदो छे जोके कप्रड़ा ने दनपूर तालू का जिवा जे अंतली आल पहाडी विसाद चे तेहां गड़ पन गईक मोली ला थी आल सुधी वपोर सुधी जेल दन वसादी माहोल छवाए तो एने काने जिल्लाने तमाम नल्दी नालों मा नवा नीर आवे चे तो ज शिद्लाने जिवालो निच्रमां जे मधुबन डेम चे एनी एंदर्पन पानी आवकमा शत्तल्ज वदर रोथेल चे शिद्ध अवर भरच्ची समगर माहेती बदल तो हाल माजे वर्सादी माहोल जुवा जुवा मली रहो जह वरसादी माहोल नी असर महराष्ट्र मापन ज महल जाम्यों छे वैली सवार्थी जवात्तारों मां पल्टा सादे वर्साज च्वरू था अब अमान विबागनी आगाए मुझा मारास्ट ना विदर्बना पश्ची मी विस्तार मां लो प्रेशर सर जावा थी आगामी 24 कल लाग दर्म्यान मुंबाई अने तेना अन्य विस् अन्य विस्तारों इवाज चे के जया अंगल वर्साज जो आ मली रहो चे अनेक विस्तारों नी अंदर हजी जल जमावने लेने अपडेट न थी परंदु वर्साज ने लेने परिस्तिती ने काबू माराखवाना प्रयास बीएमसी दरफती पन करवा मां आवी रहा चे मुंबई निशू परिस्तिती चे माराष्ट निशू परिस्तिती चे जान इशू न्यूज एटीन समवा लाता प्रशांद पांडे पासे दी प्रशांद जी हमें ये बताईए कि बीएमसी किस तरी से हाल में जो बारिश हो रही है उसको लेके तैयारियों में लगी हुई और कौन-कौन से विस्तार है कौन-कौन से इलाके के जहाँ पे सबसे ज्यादा बारिश होने के चांसिस है कोशिश कर रहे हैं कि वहाँ पर जो लोग हैं उन्हें राहत बचाओ का काम जल्दी से जल्दी मिले रही बात दुसरी तरफ अगर हम देखे मुंबई और मुंबई से सटे इलाके पालघर की तो अभी भी जो है मुसलाधार बारिश इन इलाकों में हो रही है पालघर इलाक बीयम्सी की तरफ से लाइफ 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 लाइन कहीं जाने वाली वेश्टन रेलवय की बात की जाए और स्यंत्र हम दें गए मुंबई की हाल देखी थी, lifeline के हाल देखी थी कि कि तरह से मुंबई की रफ्तार पूरी तरह से रुक गई थी तो एसे में लगातार जितनी भी एजनस्याज हैं चाहे याता यात शाहित की बात की जाया है तो अब देखें तो यह नजारा है मुंबई से सटे पालगर का जहां पर आप देखें तो अभी भी लगातार बारिज जारी है और कुछ ऐसे इलाके हैं जहां पर जोड़ार बारिश होने के चलते जो परिस्तिती है तो धीरे-धीरे जल जमाओ की इस्तिती में निर्मान होती प्रशान जी आप वमर से जुडे रहे हम अमर धश्वत को और भी खबर बता देते जो माहरास्त की रिगाडिंग है माहरास्ट न जलगावमां मूटी मौडी राती जलगावमां वर्साथ था आप ज,, ने तबाही सर जायए CHE प्रशान जी आप ये बताईए कि जिस तरह से जलगाओ की परिस्तिती फिलहाल है, क्या अपडेट्स मिल रही है, जलगाओ में क्या अभी भी लोग फसे हुए, किस तरह से NDRF या SDRF की टीम से भी बड़ ली जा रही है जी बिल्कुल देखिए, अभी कुछ समय पहले जो तस्वीरे सामने आई थी, वो काफी डराओनी तस्वीरे थी, क्योंकि पिछले दिन हमने महराज के हाल में देखा था कि महाड और चिकलून में जिस तरह से लगातार बारिश हुई थी, तो कितने लोगों की मोतों ही, कितने गरे जो हैं तबाह हो गए, और आज 40 गाओं की बात की जाए, जो जलगाओं में हैं, वहाँ पर आधा गाओं जो है, पुरी तरह से पानी में डूट चुका है, मौके पर एंडिया अरफ की टीमें को रवाना कर दिया गया है, ताकि जो लोग पानी में फसे हैं, उन्हें त साफी दिक्कत भी हो रही, एंडिया अरफ की टीमें को रवाना जरूर कर दिया गया है, लेकिन देखना होगा कि कितने लोगों को सुरक्षित जल्दी से जल्दी बाहर निकाला जाता है, और वहीं जिस तरह से मैंने कहा कि सिर्फ 40 गाओं ही नहीं, बलकि महाराज का विदर पालगर और साथी साथ मुंबई के आसपास के जो इलाके हैं, उन्हें भी मौसम विभाग के तरफ से अलेट पर रखा गया है, 24 गंटे तक मुशलाधार बहुत तेज बारिश होने के आसार जो है, मौसम विभाग ने जता है, और साथ तर पर कहा गया है, कि बहुत ज़्या मुंबई की खासतों पर बात की जाए, तो मुंबई के कुछ ऐसे निचले इलाके हैं, जो बारिश में तुरंद भर जाते हैं, और BMC जो दावा करती है, कि 100 करोड का बजट तो नाला सफाई और कामकाज में लगाती है, ताकि मानसून से मुंबई करों को दिक्कत ना हो, ल लेकिन अगर आप मुसम को देखें, तो अंदाजा लगाया जा सकता है कि कि कितना धना बारिश है, और लगातार बारिश मुंबई और मुंबई से सटे इलाकों में हो रहा है, और यही वज़ा है कि मुसम विभाग ने सभी को अलट पर रख दिया है, ताकि जिस तरह से पि कई घरे तबाव गएते हैं, तो ऐसे में अब कोई रिस्क ना लिया जाए, इसलिए ओको अता किया जा रहा है, साउधान किया जा रहा है कि अपने घरों में रहे, 24 घंटे का इशारा मुसम विभाग से दिया गया है, उसके लिए सभी लोग साउधान रहे हैं जी प्रशान जी, आप भी आपका खयाल रखी का शुक्रिया साही जानकारी के लिए तो जे दर्शो कोमर्से जोड़ा जे ते होने पन जणावे दिये के महारास्टर नी अंदर अनेक जे ग्या है, जो आपना परिवार जानो है, तो तेमनी पासी अपडेट लेजारे जो व बना लांबा विरामबाद वर्साद आवता धरती पुत्रों मां खुशी व्यापी गई छे, वर्साद ने बगले डांगर, जुवार, तुवेर सहीत ना पाकने जीवन दान मली गा हो छे, वहली सवार थी, वर्साद वच्चे लोकोंने गर्मी आने बफारा थी मली रही छे रहात, सोनगड सहीत ना ग्राम में विस्तार मा पन शरू था हो छे, वर्साद, आद रश्यों आप जोई रहा, जोके जैनी रहा, लांबा समय धी गुजरात दी अंदर जुवामा आवी रही थी, पचास्ट का वर्साद नी हजी पन घड छे, फक्तास्ट का वर्साद अब वामान विबाक्स पस्त करी जुके जुके के सप्टेम्बर मा किटलो पन सारो वर्साद थाए, कर आज वर्साद सो टका न थाए, परन्तु आज ये पन वर्साद छे, खेडुतों माटे सो टका रहात ले रही रहा हो छे, तेमना पाक ने दाउ जीवन मली रहुच्वा अब विबाक्स पस्त करी जुके जुके के जुके जुके Ctrl थाए, कर आज़ फेका रहे पन सारो पनले करत करी अजय दाष्युद माटे सेवर्से दावी ब्रहे नक्तू टका न थाए, बहाम कि आए, करे मेहा जीवन मली रहुच्वा पाक न पालता याज ब्र हाताओ, शे ड अलानी अत्यी वरुस्टी थी जे नुक्षान थयोंचे तने सरभर करी शकाये परन्तु तेवी परिष्टितेनों आवर्षे निर्मान थयो हवे जे वर्साद आवे होचो तेना थी खेडुतों ने आशाचे के जी थूडू गणू पन नुक्षान अतू तेने सर्भर करवामा मदद करचे आवर्साद सुरत नी समाचार सुरत मा लामबा विर्यामबाद ग्राम्य विस्तार मा शरूधा होचे वर्साद दिमिदारे शरूधा होचे वर्साद कीम कोसंबा साइद विस्तारों मा शरूधा होचे वर्साद वातावरन थेगा होचे थंडख वालू खेडुतों माटे पान लाब दायका वर्साद सुरत ग्राम्य विस्तार नी अंदर पं लामबा समेधी अंदाजीत 15-22 नो समय धेगा होचे जार्ती वर्साद नो तो और हवे वर्साद आवे होचे अवमान विबागनी आगाही सटीक आवक्ते जुवा मली रही जेका जमा आगाही प्रमाणे अनेक विस्तारों मा वर्साद थे होचे अना हजी पन आगामी चार दिवस राज़ेन आनेक विस्तारों मा वर्षाज जू आमार छुए राज़ेन एक इल्लाख विस्तारों मा विराम बाद करी छे वर्षाद एंट्री फरीग वगधन्या एंट्री लोकोंने खुश-खुशाल करी रही छे सूरत मा पन वर्साद नू आगमान था उचे ग्रामिय बाद शहर नी बाद करिये सूरत शहर मा पन वर्साद नू आगमान था खेड़ुतों मा खुशी नू मा आओल छे परन्तु शहरी जानों पना ठंडग थी खुश-कुशाल जो आमली रहाचे पाक ने जिवन दान मड़ी गाऊचे खेड़ुतों खुश-कुशाल था ही राया जे एक तरफ ग्राम दा विस्तार नी अंदर तो शहरी विस्तार नी अंदर जे शहरी जानों जे तेवों ने बफारा थी उक्राट ती गर्मी थी रहाद माली जाए वर्षाजे लोको मा कुशीनों मावल पहलावे होचे कासकरी ने खेती मा वर्षाजना पानी नी सोती अधु जरूरिया तो ती त्यारे त्रांद इवस्त नी भारे वर्षाज नी आगाई वच्चे जे रीदे वर्षाज सोरूत होचे तेने लहिने दक्सिन गुजराजना घरती पूत्रों गेल मा विच्चु क्या चे सूरत मा काणा डिबांग वादरों वच्चे वर्षाज पोतानी गती पकड़ी रहुचे चेने लहिने सूरत जाने धिर्टेसन मा परिवर्थी थया होई तेवा नजारा सूरत मा जोवा मडी रहाजे तेश्पटेल निवस्तिन गुजराती सूरत देश्णी राष्दारी दिल्ली मा पन धहुचे वर्षाद वर्षाद अनेक जग्याए पाणी पाणी जुवा मडी रहुचे दिल्ली वादर चाया वातारों वच्चे दिल्ली वा वर्षाद नी धवा के दार एंट्री थे वर्षाद ना कारने ठेल ठेल पाणी पन भराया रस्ताओ पर पाणी भराता वहां चालकुन हाला किनों पन सामनों करवो पड़ी रहो छे दिल्ली ने रस्ताओ जाने दर्यों बन्या होए तिवा नजारापन जुआ मल्या अब अमान विबाग नी आगाई मुझब आगामी 24 का लाख बाद दिल्ली ने तेना आसपास न अविस्तारों मा भारिती थी भारे वरसाद पड़िशा कैचा अब लागातार जमा झम भारी सो रही है उससे लग रहा है कि पूरे दिन से बना रहे हैं और बारिष हो गी तरद देखा जाए तो सुबब करें शिश्तर से रूगरम विंजिम पारिष हो रहीथ ती उस्षेज मोसं सुहाना हो गया था और लोगों को उमस भरी गर्वी से बड़ी रात में थी लेकिन जिसतर से आस्मान में बादल चाहे हुए थे और मौसन विभाग ने पहले ही अलर्ट किया था कि मंगलवार को बारिस हो सकती है तो जिसतर से बारिस हो रही है अनुमान यह है कि यगर इसी त दिल्ली वास्मियों के लिए गर्दमी से लोगों को रहात मिली है लेकिन बारिस लगातार हो रही है और इससे जो है कई अभी कई सड़कों पे जल्भराव की स्थिति देखने को मिल नहीं है केमरा पसंद योगेंसी के साथ राजी उतिवारी न्यूजट इन दिल्ली जल्झ केन दिल्ली एनसीए रहन मोर्सी रहला वर्साद दूदमार वरसाद तश दिल्ली नी आस्पास थाने के जैपन लामबाb विरामबाद वर्साद थेर रहोोचे तेओं माटेपन रहत्द सबाचार से के आगमी 24 का लाक मा अनेक विस्ता रूमा वर्साज जुवा मर्शुए राजधानी दिल्ली एंस्यार में हो रही बारिस से मौसम सुवाना हो गया है शुबस से यह आस्मान में काले बादा चाहे हुए थे और अब जिस्ता से बारिस हो रही है उससे आप देख सकते हैं कि मौसम सुवाना हो गया है देखा जाए तो पिछले दिन लागातार जिस्ता से घर्मी पढ़ रही थी उससे लोगों का हाल बिहाल हो गया था लेकिन आज सुबस से जिस्ता से बारिस हो रही है उससे मौसम में जो है बदला हुआ है और तापमान में गिराउट है मैं दिखाना चाहूंगा कि आसमान में अभी वी कादल काले जो बादल छाय हुए है तो इससे अनुमान है कि पूरे दिन जो है इसी तरह का मौसम बना रहेगा जैसा कि मौसम पर इंको ने पहले ही जो है अलर्ड किया था कि दिल्ली में मंगलव पर इंको बारिस हो रहे है और मौसम बीभाक का यह भी करना है कि पूरे दिन मौसम इसी तरह का बना रहेगा तो खुल मिला करके देखा जाए तो लोगों को गर्मी से बड़ी रहात मिली है और लगतार इमजी पारिस धिल्ली अंस्यार में हो रहे है केमरा पसन योगन जीक अब देखा जाए तो आजी उति वारी नियू जटी दिल्ली तो अंदावाद ना पन किटला क्विस्तारों मा वर्सात जिवराज पार्क प्रणाद नगर मा पन वर्सात जोचे वासनान सरकेज मा पन वर्सात ने लेने अपडेट मली रहे चे गईकाले पन दिवस धर्म्या अनिक विस्तारों मा अंदावाद मा वर्सात तो आजे पन अनिक विस्तारों मा वर्सात जोचे जोके हलो वर्सात तो बुंदा-बुंदी जुवा मली अति तेवो भारे वर्सात जुवा नथी मल्यों परंतो अंदावाद नी जनता अंदावाद ना शेहरी जानो आ वर्सा खुशे काणके तरस्त गर्मीयन बफाराथी तेवने रहत मड़ी चाँ जिवराज पार्क, प्रलाज नगर, वासना, सरखेज, SGIवे आ तमाम ये विस्तारों अंदावाद ने के जैंगल वर्साद ने लेने महीती मड़ी रहेचे अन्ये खबर पर नजर करिए, कोरोना वाइरस नी त्रिजी लहर ने रोकवा माटे देश मा मुटा पाये रसी करन अभ्यान चलावाई रहेचे परन्तुक इटलाक लोको हजुपन महीती ना अभावे रसी नती लई शक्ता आनेज द्याने राखी सुचना ने प्रसारण मंत्रा लए हिमाचल प्रदेश ना उना माई 9 पहल शरू करीचे जनी सफरता त्यां 100 ड़का रसी करन नी गैरंटी बनी जचेशे हिमाचल प्रदेश के उना में वेक्सिनेशन की रफ्तार को और गती देने के लिए सुचना एबंप्रसारण मंत्राले ने एक नई पहल शुरू की है इस कारिक्रम के तहत 18 वर्ष से अधिक आयूवर के जिन नागरिकों को वेक्सिन की डोज नहीं लगाई जा सकी है उन्हें कवर करने के लिए मंत्राले ने यहां आउट्रिच जागूरुकता भियान के तहत उना में एक खास वहन रवाना किया है रिजनल अस्पताल उना के कैंपस से रवाना किया गया यह वाहन जिले भर में हूम घुम कर लोगों को वेक्सिनेशन के प्रती जागूरुक करने का काम करेगा दरसल सूचना इबंपरसारण मंत्राले की योजना उन लोगों को टिका करण अभियान से जोडने के लिए शुरू की गई है जिनकी उम्र 18 साल से अधिक है और जिन्होंने वेक्सिनेशन की एक भी डूज नहीं लिया है ऐसे लोगों में खास कर अस्तनपान करवाने वाली माताएं, गरहुवती महलाएं और गंभीर लोगों से जूसते वो लोग हैं जो चल फिर भी नहीं सकते या फिर जानकारी के अभाव में उन्होंने ठीका नहीं लिया है 24 अगस्त से शुरू किया गया ये अभियान पुना में पांच दिनों तक चलेगा और इस दोरान मोबाइल वाहन के जरिये औडियो जिंगल्स और पंप्लेट बाढ़ कर लोगों को वेक्सिन के प्रती जागरुक किया जाएगा कोरोना की तीसरी लहर को रोकने का सिर्फ एक ही कारगर हत्यार है और वो है वैक्सिनेशन उमीद है कि सीथी सी बात को लोग समझेंगे और कोरोना के खत्रे से देश उबर सकेगा बिरवर्पोर्ट न्यूजटिन निर्वर्ग मिड़े रिपोर्ट मात तेरे बसाटू देश प्रदेश नी तबाँ खबरों माते आप जोड़ायला रहो नियूज 18 घुजराती साथ है